नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों H S S C C T group D में यदि आपके भी अंक कम हो गए हैं या फिर आपके स्कोर से अंक काट लिए हैं तो इसका चेयरमैन साहब ने कारण बताया क्यों कटे हैं। इसके अलावा ग्रुप डी में इन सभी समस्याओं का निवारण निवारण है वो कैसे होगा, बहुत सारी समस्या उनका निवारण भी बताया है। डीवी में पैंतालीस हज़ार कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, ये भी चेयरमैन साहब ने बताया। इसके अलावा चेयरमैन साहब ने और क्या बताया, आपके नॉर्मलाइजेशन में कौन सा फॉर्मूला यूज़ किया गया है। तो ये सारी चीज़ें यदि आप कंप्लीट डिटेल से जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। तो देख लेते हैं क्या नई अपडेट आई है। सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए क्या है, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने ग्रुप डी सीईटी उम्मीदवारों के सामाजिक आर्थिक मानदंड के पाँच अंक स्थगित किए। विकल्प भरने का पोर्टल भी लॉन्च होगा और सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों के बगैर सूची जारी होगी। यहाँ पे ये बताया कि बार बार चेयरमैन साहब ने न्यूज़पेपरों के माध्यम से भी बताया और आपके स्कोर कार्ड में भी लिखा हुआ है कि जो आपका कोर्ट केस चल रहा है तो उसके अनुसार आपके पाँच नंबर है वो प्रोविजनली तौर पे दिए गए हैं आपके स्कोर कार्ड के अंदर। अभी वो है फाइनल नहीं मान सकते उसको आप। यदि हाई कोर्ट बोलता है, हाई कोर्ट से आदेश आते हैं कि इसको आप नंबर दे दीजिए तो ही आपको मिलेंगे, अदरवाइज़ आपको नहीं मिलेंगे। तो इसमें मैं बता देता हूँ एक एक चीज़ आपको।
एक बार वो जग लिया।
जिनके कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे मान लो किसी की कैटेगरी गलत कर रखी है या किसी भी प्रकार का डाटा है, तो उसमें चेयरमैन साहब ने बताया कि अगर आपके पास कोई प्रूफ है तो आप जो है सही करवा सकते हैं। बाकी अगर जिसने पहले गलती कर रखी है उनको मौका नहीं दिया जाएगा। एक चीज़ तो ये बता रखी है। दूसरी चीज़ क्या है इसमें देख लीजिए। दूसरा ये बताया है कि दो तीन दिन में पोर्टल भी लॉन्च करेंगे जिसके अंदर आप जो है अपनी गलतियों को सही सुधार सकते हैं। उसमें ये भी बताया कि अलग से पोर्टल लॉन्च किया जाएगा और जो आपका रिजल्ट है वो पाँच अंकों से ज़्यादा वालों की चयन सूची जारी की जाएगी। और इसके अलावा क्या है, गोल सबसे बड़ा देखो अंक कम होने का कारण, अगर आपने गोल दायरा थोड़ा खाली छोड़ दिया, जैसे पाँच दे रखे थे तो अगर आप चार नहीं भरते तो पाँचवां भरना ज़रूरी था, अगर नहीं भरते आपका पॉइंट नाइन फाइव अंक कटेगा। यानी कि किसी कैंडिडेट का रिजल्ट वायरल हो रहा था उसके माइनस पचपन अंक दिखाए गए थे। तो उसका क्या था कि अगर उसने लगभग जो है जो आ रहे थे वो भर दिए, बाकी खाली छोड़ दिए थे, तो इस वजह से उसके माइनस पचपन अंक स्कोर चला गया। तो यही बताया गया कि बहुत सारे ऐसे उम्मीदवार हैं जिन्होंने जो है अंक गोल दायरे खाली छोड़ दिए, तो इस वजह से अंक कटे हैं। बाकी नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला उन्होंने बताया कि तो group C C T group C के पेपर में लगाया गया था, इसके अलावा हरियाणा पुलिस की भर्ती में लगाया गया था जो कोर्ट ने मंजूर किया था, तो वो फॉर्मूला हमने यूज़ किया और उसका नाम बताया इक्वी परसेंटाइल मेथड, और इस मेथड का नोटिस भी साइट पे जारी कर रखा था। इसके अलावा छियालीस ऐसे उम्मीदवार हैं जिनका रिजल्ट रोक लिया है, तो उन्होंने अनफेयर मीन्स का जो है फॉर्म अप्लाई करते टाइम अनफेयर मीन्स का ऑप्शन सेलेक्ट किया था।
तो उनको वैसे बिठाना ही नहीं था, ऐसा बताया गया था, लेकिन बिठाया गया है। और इसके अलावा क्या है, लगभग पैंतालीस हज़ार उम्मीदवारों को डीवी में उम्मीदवारों से भरवाया जाएगा विकल्प, यानी कि एक तरह से क्या है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या फिर विकल्प भरने के लिए पैंतालीस हज़ार कैंडिडेट को मौका मिलेगा ऑप्शन भरने के लिए। तो ये अपडेट थी। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।